Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 15 जून को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। दो आर्टिकल thehindu से लिए गए हैं, एक आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस से। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है food factor. Basically article information based article है। रिसेंटली जो इन्फ्लेशन नंबर आए हैं, सीपीआई नंबर आए हैं, उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। कुछ कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे, जैसे कि इन्फ्लेशन टारगेटिंग, इन्फ्लेशन क्या होता है और सीपीआई और उसके कई तरह के जो टाइप्स हैं उन्हें भी डिस्कस किया जाएगा। प्री और मेंस दोनों एस्पेक्ट कवर करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है India growth story has a beneficial ownership hurdle. इसमें हम प्रेस नोट थ्री रिक्वायरमेंट के बारे में बात करेंगे। इसके कारण जो स्टार्टअप है उन्हें क्या-क्या चैलेंजेस फेस करना है और क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा डिफिकल्ट आर्टिकल है, अगर इसमें कुछ इशू आता है आर्टिकल में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा इंडियन एक्सप्रेस से, no outcome in Bonn, why money is key to climate action. Important है एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। सिंप्लीफाइड सिविल सर्विस आप सर्च करिए, डायरेक्टली मिल जाएंगे। या फिर आप, अ, इसमें जो लिंक दी होगी मोर में क्लिक करेंगे तो वहाँ उस पर आप क्लिक करते ही डायरेक्टली इसे ज्वाइन कर पाएंगे। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है फूड फैक्टर। ये आर्टिकल thehindu में आया है। G S three economy mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली जो आर्टिकल है डेटा बेस्ड और इंफॉर्मेशन बेस्ड आर्टिकल है। ये डेटा को आप अपने मेंस के आंसर में यूज़ कर सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन इन्फ्लेशन पे आया तो आप डायरेक्टली यूज़ कर पाएंगे, और अगर आपका जनरल इकॉनमी के ऊपर भी क्वेश्चन आता है तो भी आप इन्फ्लेशन का डेटा यूज़ कर सकते हैं। तो मेंस के लिए तो इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कुछ कंसेप्ट पढ़ लेंगे। इन्फ्लेशन क्या होता है, सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या होता है, कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स क्या होता है, जो सीपीआई के जो टाइप्स हैं वो सारे टाइप्स कवर करेंगे। लगातार इस पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, तो प्री और मेंस दोनों एस्पेक्ट कवर करेंगे इस आर्टिकल के थ्रू। सबसे पहले इन्फ्लेशन क्या होता है वो देख लेते हैं। General level of increase in prices of goods and services. ठीक, थोड़ा सा इन्फ्लेशन होना ज़रूरी है, अदरवाइज प्रोड्यूसर को इंसेंटिव नहीं रहेगा और वो प्रोडक्शन करना बंद कर देगा। बहुत ज़्यादा अगर इन्फ्लेशन होता है तो कंज्यूमर को हर्ट करेगा, और अगर इन्फ्लेशन बहुत हाई है तो उसे हम हिडन टैक्स भी बोलते हैं, क्योंकि वो कंज्यूमर की जो रियल इनकम होती है उसको कम कर देता है, उसकी परचेसिंग पावर को कम कर देता है। इन्फ्लेशन दो तरह के होते हैं, एक तो सप्लाई साइड होता है, एक डिमांड साइड होता है। सप्लाई साइड मतलब अगर रॉ मटेरियल की सप्लाई कम हो जाए तो ऑब्वियस है कि उसके प्राइसेस रॉ मटेरियल के बढ़ जाएंगे और फिर आपका जो एंड प्रोडक्ट होगा उसके प्राइसेस बढ़ जाएंगे। डिमांड बेस्ड इन्फ्लेशन क्या होता है, डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई किसी की और सप्लाई उतनी की उतनी है। तो सडनली अगर किसी की डिमांड बढ़ जाती तो उसके प्राइसेस इंक्रीज़ होने लगते हैं। और और अगर हम अगर देखें टाइप्स तो एक और होता है हेडलाइन इन्फ्लेशन और कोर इन्फ्लेशन, ये इंपॉर्टेंट है। हेडलाइन इन्फ्लेशन में सारे गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं, वोलेटाइल कंपोनेंट्स भी होते हैं। वोलेटाइल कंपोनेंट्स मतलब जैसे कि आपके एनर्जी और फ्यूल के फ्यूल के जो प्राइसेस हैं वो भी इंक्लूड किए जाते हैं हेडलाइन इन्फ्लेशन में, है ना। इसके जो प्राइसेस हैं इसको कंट्रोल करना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि क्रूड ऑयल बाहर से आता है। अब वॉर हो गई, प्राइसेस बढ़ गए तो कंट्रोल कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, वॉर रुकवानी पड़ेगी, है ना। वॉर रुकवाना इतना आसान नहीं है। और, और इसमें वेजिटेबल प्राइसेस होते हैं तो ये भी जो है वोलेटाइल कंपोनेंट है, ठीक। वेजिटेबल्स के प्राइसेस किस पे डिपेंड कर रहे हैं? आपके सीज़न के ऊपर, मानसून कैसा है, एल नीनो है या ला नीना है, इस तरीके से रेनफॉल कैसी हो रही है, तो ये सब क्या है, वोलेटाइल कंपोनेंट है। ये सारे के सारे हेडलाइन इन्फ्लेशन में होते हैं, कोर इन्फ्लेशन में वोलेटाइल कंपोनेंट नहीं होते। चीज़ें क्लियर है क्या? तो ये थोड़ा सा इन्फ्लेशन के बारे में हो जाएगा। अब आर्टिकल देख लेते हैं। मई का provisional headline retail inflation data आ चुका है और पिछले एक साल का ये लोवेस्ट नंबर है। कितना है? 4.75 परसेंट। तो इन्फ्लेशन काफ़ी ईज्ड आउट हो चुका है। इन्फ्लेशन टारगेटिंग हमको नंबर पता है फोर प्लस माइनस टू, इसका मतलब सिक्स से कम है, प्रॉपरली थ्रेशोल्ड के अंदर है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो जो इन्फ्लेशन है काफ़ी अंडर कंट्रोल है, लेकिन ये खुशी की बात नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कंज्यूमर फ्रूट प्राइस इंडेक्स की अगर हम बात करें तो वो अभी भी 8.69 परसेंट है और अर्बन एरिया का अगर देखें कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स तो वो बहुत ज़्यादा हाई है, रिलेटिवली रूरल एरिया का कम है, ठीक। अर्बन एरिया में पिछले तीन महीने में 8.83 परसेंट ही रहा है कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स, ठीक। और वेजिटेबल इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हाई रहा है। इस, इसमें अगर कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स की बात करें तो food price consumer food price index में काफ़ी सारे आइटम्स होंगे, अलग-अलग बास्केट में काफ़ी सारे आपके सीरियल्स हो गए, आपके वीट हो गया, राइस हो गया, ये सारी चीज़ें हो जाएगी फूड ग्रेन वाली। इसके अलावा वेजिटेबल्स हो जाएंगे, तो इसमें जो वेजिटेबल्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिला है प्राइसेस में, और स्पेशली टोमेटो, ओनियन और पोटैटो के प्राइसेस में बहुत ज़्यादा उछाल है। इसके अलावा पल्सेस के जो प्राइसेस हैं वो भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। पोटैटो के प्राइस पंद्रह परसेंट के अराउंड बढ़े हैं पिछले एक महीने में। चीज़ें क्लियर है क्या? ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि अभी मानसून भी नहीं आया है, ठीक है। अभी तक के पिछला साल पूरा डेफिसिट मानसून का रहा है, फ्लडिंग आ गई थी, उसके कारण टोमेटो में इन्फ्लेशन था। ये सारी चीज़ें हम जानते होंगे, नहीं जानते तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता दे रहा हूँ। अब यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है? इसके थ्रू हम मेजर करते हैं इन्फ्लेशन, ठीक। It Changes in the price level of basket of goods at consumer level is called as consumer price index. ठीक, हम क्या करते हैं, एक बास्केट बना लेते हैं, उसमें कई सारे फूड आइटम डाल देते हैं। अब ये सारे फूड आइटम मैंने इस बास्केट में रख दिया और किसी रेफरेंस ईयर में मैंने मान लिया कि टोटल इसका जो प्राइस है वो हंड्रेड है। लेट से नेक्स्ट ईयर में अगर प्राइसेस टोटल इस बास्केट के 105 हो जाते हैं तो मैं क्या करूँगा, चेंज निकालूँगा सबसे पहले। तो चेंज आ जाएगा final year minus initial year कितना हो गया फाइव, डिवाइडेड बाय जो रेफरेंस ईयर है वो कितना है हंड्रेड, इंटू कितना हो गया हंड्रेड, तो ये क्या हो जाएगा फाइव परसेंट। तो हमारा जो सी पी आई आएगा वो पाँच परसेंट आएगा। समझ में आया क्या? तो यहाँ पर हम एक रेफरेंस ईयर से देख रहे हैं कि प्राइसेस कितने चेंज हो रहे हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी आपका सी पी आई का एस्टिमेट किया जाता है। चीज़ें क्लियर है क्या? तो सी पी आई बेसिकली हम एक basket of goods and services के लिए निकालते हैं, इसलिए अलग-अलग सी पी आई भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देख लेते हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए अलग जो है सी पी आई बास्केट बना हुआ है, क्योंकि वो लोग अलग चीज़ें कंज्यूम करते होंगे। जो एग्रीकल्चर लेबर है वो अलग चीज़ें कंज्यूम कर रहा है, जो रूरल एरिया के लोग हैं वो अदर अलग चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं, अलग फूड्स कंज्यूम कर रहे हैं, अलग वेजिटेबल कंज्यूम कर रहे हैं। जो अर्बन एरिया के लोग हैं वो अलग फूड और वेजिटेबल कंज्यूम करते हैं। समझ में आया क्या? तो इसलिए बास्केट बहुत अलग-अलग बनाई गई है और कई सारे फिर इंडेक्सेस बन जाते हैं। ठीक, तो अलग-अलग इंडेक्सेस देख लेते हैं सीपीआई के टाइप्स। पहला है इंडस्ट्रियल वर्कर, इसका जो बेस ईयर है वो 2016 है, रिसेंटली चेंज हुआ है। और जो बास्केट है वो कौन इस्तेमाल कर रहा है, इंडस्ट्रियल वर्कर के द्वारा, जो वो ज़्यादातर खाते हैं वही सारी चीज़ें C P I I W में वो आइटम्स वो ज़्यादातर यूज़ करते हैं, वही चीज़ें इस, इस पर्टिकुलर इंडेक्स में होगी। इसे कौन पब्लिश करता है, लेबर ब्यूरो। और labour bureau under the ministry of labour and employment, ये याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये यूपीएससी पूछ चुका है, ठीक है, प्रीलिम्स में। सीपीआई एग्रीकल्चर लेबर, ये भी labour bureau, CPI rural labour, ये भी लेबर ब्यूरो, और इन दोनों का जो बेस ईयर है वो 86 87 है, अभी तक इसमें बदलाव नहीं किया गया है। नेक्स्ट है CPI urban non manual employees, इसे कौन करता है publish, central statistic office under the ministry of statistics and programme implementation, M O S P I. ठीक, ये एम ओ एस पी आई सारे जितने भी डेटा हैं यही करते हैं। तो एक्सेप्शन क्या है, लेबर ब्यूरो है, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर है, ये एक्सेप्शन नहीं है। C S O by default हम समझते हैं कि सी एस ओ ही ये सारी चीज़ें पब्लिश कर रहा है। इसके अलावा सी पी आई रूरल आता है, सी पी आई अर्बन आता है, सी पी आई कंबाइन आता है, और इन, इसका जो बेस ईयर है वो 2012 है, और इसको कौन पब्लिश करता है, सी एस ओ ही पब्लिश करता है।
अब कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसके भी अलग-अलग टाइप हैं, रूरल, अर्बन और कंबाइन। ठीक, तो कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स, क्योंकि सीपीआई में बहुत सारे आइटम होते हैं, फूड आइटम भी होते हैं, प्राइमरी आर्टिकल्स भी होते हैं, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है, सर्विस आइटम्स भी होते हैं, तो इसमें बहुत सारी है। तो अब हमने अलग से फूड प्राइस इंडेक्स निकाल लिया, इसमें सिर्फ फूड आइटम्स होंगे। ये कौन करता है पब्लिश? CSO। Base year क्या है? 2012। और बेसिकली फूड आइटम में के जो प्राइसेस हैं उसमें जो वेरिएशन आ रहा है उसको हम एस्टिमेट करते हैं। चीज़ें क्लियर है क्या? ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है यार, आपको पूछी जा सकती है, तो ये, अ, सारे फैक्ट्स आपको ध्यान रखना है। होपफुली ये आर्टिकल क्लियर हो गया होगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है India's growth story has a beneficial ownership hurdle. ये आर्टिकल thehindu में आया है, G S three economy mains के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ओवरऑल आर्टिकल की बात करें तो इसकी थीम क्या है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिसे समझेंगे, जैसे कि P N three requirement, press note three requirement क्या है, 2020 में लाई गई थी। इसके अलावा बेनिफिशियल ओनरशिप हर्डल क्या है, इसे समझेंगे। किस तरीके से बैनर, बेनिफिशियल ओनरशिप हर्डल के कारण, पी एन थ्री रिक्वायरमेंट के कारण इंडिया में एफ डी आई नहीं आ पा रहा है और इस इशू को कैसे एड्रेस किया जा सकता है, ये वाले एस्पेक्ट को कवर किया जाएगा। थोड़ा सा टेक्निकल है, समझने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं हमारा आर्टिकल। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है अगर इंडिया को 5 ट्रिलियन इकॉनमी बनना है। जब तक कि बाहर से, अ, एफ डी आई नहीं आएगा, बाहर से पैसा नहीं आएगा, इतना आसान नहीं होगा इंडिया के लिए डेवलपमेंट करना। अगर बाहर से पैसा आता है और ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स में या फिर ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट होता है तो इन्वेस्टमेंट हुआ, डिमांड बढ़ी, डिमांड बढ़ी तो सप्लाई बढ़ेगा और सप्लाई बढ़ी तो प्रोडक्शन एंड then GDP. तो जो बाहर से एफडीआई है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है उससे ओवरऑल जीडीपी बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ सकती है और 5 ट्रिलियन पहुंचना है तो हमें एफडीआई की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन इ-, अगर हम चाहते हैं कि एफडीआई बढ़े, उसके लिए हमें जितने भी बॉटलनेक्स हैं, जितने भी ऐसे इश्यूज़ हैं इंडियन इकॉनमी में, उसको जो कि इन्वेस्टमेंट को रोक रहे हैं, एफडीआई को रोक रहे हैं, उसे हमें कम करना होगा या फिर उसे हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है। शुरू करते हैं। The amendment to Indian Foreign Exchange Management Rules 2019 through the press note number 3 of 2020 has posed a significant challenge for Indian company, especially startup and small enterprises seeking foreign investment. क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि Indian Foreign Exchange Management Rules 2019 में अमेंडमेंट किए गए प्रेस नोट नंबर 3 से 2020 में, और इसके कारण एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है किसके लिए खड़ा हो गया है? स्टार्टअप्स के लिए और स्मॉल एंटरप्राइजेस कंपनीज के लिए इंडिया में। वो चैलेंज क्या था? अब लैंड बॉर्डर जो कंट्रीज़ हैं उनसे इन्वेस्टमेंट नहीं ले सकते थे, क्योंकि इस प्रेस नोट 3 के अंदर जितना भी इन्वेस्टमेंट लैंड बॉर्डर कंट्री के थ्रू आएगा वो सारा का सारा सरकार के अप्रूवल के बिना इन्वेस्टमेंट नहीं आ सकता।
तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है P N three requirement, press note three requirement के कारण इंडिया के स्टार्टअप और स्मॉल एंटरप्राइजेस को फेस करना पड़ा था। अब इस, इसके पीछे के रैशनल की बात कर लेते हैं। कोविड नाइन्टीन का समय था। कोविड के कारण ऑलमोस्ट सारी कंपनीज के जो शेयर थे वो बहुत ज़्यादा गिर चुके थे। तो क्या लगा कि इंडिया, इंडिया की जो सरकार है उसको कि कहीं होस्टाइल टेक ओवर ना कर ले आसपास की कंट्री के इन्वेस्टर्स, इंडिया की कंट्री, अ, की जो कंपनीज है उसको। क्या कहने का मतलब है कि इंडिया के जो, अ, कंपनीज हैं उसके शेयर मार्केट में प्राइसेस धप से गिरे क्योंकि कोविड नाइन्टीन था। अब प्राइसेस जब बहुत कम हो जाएँगे तो बाहर के आसपास के चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, यहाँ के जो ओनर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, यहाँ के जो इन्वेस्टर हैं वो बहुत सारे शेयर खरीद सकते हैं और होस्टाइल टेक ओवर कर सकते हैं मैनेजमेंट में। तो ये होस्टाइल टेक ओवर मैनेजमेंट के रोकने के लिए क्या किया गया, एक, एक प्रेस नोट थ्री रिलीज़ किया गया। इस प्रेस नोट थ्री के हिसाब से इंडिया से जितनी भी कंट्री जो बॉर्डर बना रही है, वो बॉर्डर बनाने वाली कंट्री से अगर कोई भी कंपनी इन्वेस्ट करेगी इंडिया की कंपनी में तो उससे, उसको सबसे पहले गवर्नमेंट अप्रूवल की ज़रूरत होगी। गवर्नमेंट पहले चेक करेगी कि कहीं इनके इंटेंशन इंडिया की कंपनी को खरीदने के तो नहीं है, होस्टाइल टेक ओवर के तो नहीं है। चीज़ें क्लियर है। ये किसके लिए किया गया था? चाइना के लिए। लेकिन हम स्पेसिफिकली चाइना के लिए नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने जो प्रेस नोट रिलीज़ किया था थर्ड नंबर की, उसमें इंडिया से जो भी लैंड, अ, बॉर्डर बना रहा है वो सारी कंट्री इसमें इंक्लूड कर दी गई थी, ताकि एक कंट्री के अगेंस्ट में करते तो वो डिस्क्रिमिनेशन हो जाता, डब्ल्यूटीओ में केस चलता, अननेसेसरली प्रॉब्लम होती। इसलिए हमने सारी कंट्री को इसमें लपेटे में ले लिया। अब ये तो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, सरकार के ऊपर, कि वो बाकी कंट्री के जो प्रोजेक्ट है उस, उसमें भी इतनी ज़्यादा स्क्रूटिनी कर रही है या फिर सिर्फ चाइना वाले में कर रही है। तो इम्प्लीमेंटेशन अलग हो सकता है, लेकिन ओवरऑल जो गाइडलाइंस है वो सारी लैंड बॉर्डर कंट्रीज़ के लिए जो इंडिया की लैंड से बॉर्डर बना रही है, टच कर रही है। चीज़ें क्लियर है क्या? अब एक और टर्म आएगा इसमें बेनिफिशियल ओनर का, वो देख लेते हैं। The amendment stipulates that any investment in Indian company, whether direct or indirect, originating from entities located in countries that share land border with India, that is neighboring country, or whether the or where the beneficial owner of the said Indian invest-, investment is situated in or is citizen of any of this neighboring country would necessitate prior government approval. ठीक, तो यहाँ पर आ गया बेनिफिशियल ओनर। क्या कह रहा है, वही सेम बात लिख रहा है कि अगर मान लीजिए investment land bordering neighbouring country से आ रहा है तो उसे गवर्नमेंट अप्रूवल की ज़रूरत होगी। दूसरा, अगर लेट से ए कंपनी है, इसमें ऑलरेडी पहले से इन्वेस्टमेंट किया जा चुका है, है ना, चाइना ने इन्वेस्टमेंट करके रखा है लेट से, अ, पेटीएम में, तो ये जो चाइना ने, जिस कंपनी ने चाइना की इन्वेस्टमेंट किया होगा उसके पास दस परसेंट शेयर है, तो ये बेनिफिशियल ओनर होगा। ये जो बेनिफिशियल ओनर है ये हो सकता है होस्टाइल टेक ओवर करे, इसके पास दस परसेंट ऑलरेडी है, है ना, तो इसे सिर्फ थोड़ा बहुत और शेयर बढ़ाना है, धीरे धीरे पच्चीस करेगा, फिर बाकी शेयर्स खरीदेगा, पचास फिफ्टी वन, मैनेजमेंट बदल सकता है, होस्टाइल टेक ओवर कर सकता है। इसको हम क्या बोलते हैं, बेनिफिशियल ओनर, जिसके पास दस परसेंट हो बीस परसेंट। इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन यहाँ पर प्रेस नोट थ्री में नहीं दी थी, जो कि आगे चल के प्रॉब्लम बनी थी, उसी पे बात करेंगे। चीज़ें क्लियर है क्या? तो ये आपको प्रेस नोट थ्री रिक्वायरमेंट समझ में आया क्या? इंडिया ने, इंडिया की गवर्नमेंट ने ये लेकर क्यों आई थी, सारी चीज़ें क्लियर है। मेनली जो होस्टाइल टेक ओवर है उसे रोकने के लिए ये pn3 requirement लाया गया था। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई, ये जो बेनिफिशियल ओनरशिप है इसकी डेफिनेशन थी नहीं, प्रेस नोट थ्री में इसे डिफाइन नहीं किया गया कि दस परसेंट ओनर है अगर ऑलरेडी तो इसे बेनिफिशियल ओनरशिप के अंदर रखा जाएगा, या बीस परसेंट या फिर तीस परसेंट ओनरशिप या चालीस परसेंट या पचास परसेंट। पचास से ऊपर है तो फिर ज़रूरत ही नहीं, फोर्टी नाइन परसेंट के अराउंड, फिर तो ये एक्चुअल रियल ओनर हो जाएंगे आपके। ठीक है, चीज़ें क्लियर है। अब बात करते हैं इसके कारण जो इश्यूज़ हुए वो क्या थे। अब इसके कारण जो इश्यूज़ हुए हैं वो है बेसिकली जो गवर्नमेंट अप्रूवल रूट का मतलब क्या हो गया, सारी चीज़ें गवर्नमेंट के पास जाएगी और गवर्नमेंट के पास अगर पहुंची तो रेड टेपिज्म होना तो है ही। एक फाइल एक जगह निकलेगी, फिर दूसरी जगह पहुंचेगी, फिर तीसरी जगह, फिर चौथी जगह, फिर पांचवी बार में वापस पहली जगह पे, फिर एक और राउंड मारेगी, ऐसे मल्टीपल राउंड्स चलते रहते हैं और फिर फाइनली रिजेक्शन आ जाता है, है ना। तो पहले बहुत समय बर्बाद करते हैं, फिर बोलते हैं रिजेक्ट कर दिया आपकी फाइल, पहली बार में कभी गलती नहीं बताई जाती। तो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग नेचर हो गया है। अब इन्वेस्टमेंट आ नहीं पा रहा है, स्पेशली चाइना से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आया आता था। इंडिया की जो स्टार्टअप कंपनी है अब वो इन्वेस्टमेंट इंडिया को मिल नहीं पा रहा है, क्योंकि जो गवर्नमेंट अप्रूवल रूट है उसमें बहुत डिले हो रहा है और बहुत ज़्यादा उसमें रिजेक्शन रेट भी हमें देखने को मिल रहा है। एज सच सरकार ने कोई डेटा नहीं दिया है, लेकिन एक गवर्नमेंट ऑफिशियल ने बताया लगभग पचास हज़ार करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट है नेबरिंग कंट्री से आने वाला था, इस तरह के प्रपोजल थे जो कि अभी भी पेंडिंग है या फिर रिजेक्ट किए जा चुके हैं। लगभग दो सौ एक एप्लीकेशन पिछले तीन सालों में रिजेक्ट की जा चुकी है। जो pn3 requirement है उसके हिसाब से जो कंप्लायंस का ओनस है, जो दायित्व है, वो किसके ऊपर है, इंडियन कंपनी के ऊपर है जो कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिसीव कर रही है। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए किसी कंपनी ने, इंडियन कंपनी ने फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिसीव किया तो पनिशमेंट किसको मिलेगी, इंडिया कंपनी को मिलेगी। जो इन्वेस्टर्स होंगे उनको कोई पनिशमेंट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर अगर इंडिया की जो कंपनी है उसने, अ, लेट से सौ रुपये इन्वेस्टमेंट रिसीव कर लिया तो इनके ऊपर तीन गुना फाइन लगाया जा सकता है, तीन सौ रुपये तक फाइन लगाया जा सकता है। अब मान लो कि ये स्टार्टअप है, इन्होंने गलती से ले लिया लेट से, है ना, प्रॉपर, अ, सारी गाइडलाइंस नहीं पड़ी या जो भी इनके मन में होगा कि हमें पैसे चाहिए, हमें सर्वाइव करना है, और इन्होंने ले लिया और सरकार ने तीन गुना इसमें फ़ाइन लगा दिया तो ये तो वैसे ही जो है स्टार्टअप के पास पैसे की कमी रहती है और वैसे ही अगर आपने फ़ाइन लगा दिया तो ये लिक्विडेट हो जाएगा और उसके बाद इंसॉल्वेंट हो जाएगा, ये स्टार्टअप सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ये जो कंपनीज़ है इनके सर्वाइवल के लिए इन्वेस्टमेंट ज़रूरी है। तो इस तरह का जो फ़ाइन है इस, इस तरह के प्रोविजंस इंडिया के स्टार्टअप्स के लिए, इंडिया की जो कंपनीज़ हैं उनके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, उनके सर्वाइवल के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। अगर कंपनीज, स्टार्टअप कंपनी कंप्लाई नहीं करती है तो उनके ऊपर फ़ाइन लगाया जाएगा और अगर फ़ाइन लगेगा तो वो पैसे तो दे नहीं सकते, वो चले जाएंगे कोर्ट और ऑलरेडी जो है बहुत ज़्यादा केसेस डीले ये सब चल रहा है इंडियन कोर्ट में। तो अननेसेसरली इंडियन गवर्नमेंट के लिए भी मुसीबत और स्टार्टअप के लिए भी मुसीबत, स्टार्टअप कल्चर को भी खतरा हो सकता है जो इंडिया में काफ़ी फ्लोरिश हो रहा है पिछले कुछ सालों में। अब सॉल्यूशन क्या हो सकता है? दो तरह के सॉल्यूशन इसमें पॉसिबल है। पहला है इंडेमनिटी चैलेंज। इसमें हम क्या कर सकते हैं, इंडेमनिटी का मतलब है एक, आप ऐसा करिए कि अगर कुछ डैमेज होता है तो उस डैमेज को भरने के लिए एक इंडेमनिटी फॉर्म भरा लिया जाता है या फिर इंडेमनिटी बॉन्ड कर दिया जाता है। उसमें ये लिख देंगे बॉन्ड में कि चलो मैं एक लाख करोड़ का बॉन्ड फर्निश कर दे रहा हूँ, अगर pn3 रिक्वायरमेंट क्या होती है, वॉयलेट होती है, तो ये बॉन्ड तुम रख लेना। किसको बोलेंगे ये फॉरेन कंपनी वाले? इंडियन कंपनी वालों को बोलेंगे। और फिर इंडियन कंपनी एश्योर हो जाएगी कि चल भाई ये पैसा देने के लिए तैयार है, बॉन्ड इसने हमें दे दिया है, अगर कुछ गड़बड़ होगी तो यही देंगे। तो वो क्या करेंगे, इंडियन कंपनी वाले बोलेंगे चलो ठीक है, लाओ अपना जो आप इन्वेस्ट करना चाहते हो हमारी कंपनी में वो पैसा हम ले लेते हैं, ठीक। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, पैसे की ज़रूरत किसको है? इंडियन कंपनी को। भूखे कौन है? हम हैं। फॉरेन कंपनी वाले हम पे इन्वेस्ट करेंगे और ऊपर से बॉन्ड भी देंगे, बोलेंगे कि हाँ ठीक है, हम अश्योर कर रहे हैं कि हमने pn3 रिक्वायरमेंट पूरी की है, हम भरोसा दिला रहे हैं और अगर गड़बड़ होगी तो आप हमसे ही पैसे ले लेना। ऐसा करेंगे क्या कोई? ऑब्वियस है कि ज़रूरत हमारी है तो इस तरह के बॉन्ड हमको ही भरना पड़ेगा, लेकिन हम उस सिचुएशन में ही नहीं है क्योंकि हमें तो पैसे की ज़रूरत है। और अगर फॉरेन इन्वेस्टर से मांगेंगे तो वो बोलेंगे अबे तुम जो है अपना, हम तुम्हें इतना पैसा दे रहे हैं ये कम है, अब तुम्हें हम इंडेमनिटी बॉन्ड भी दें, है ना, वो भी जो है तुम्हारा अगर कुछ लॉस होता है तो वो भी हम भरपाई करें, ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इससे जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन ये एक सॉल्यूशन है। चीज़ें क्लियर है क्या? सो नेक्स्ट सॉल्यूशन क्या हो सकता है? बेनिफिशियल ओनर्स को डिफाइन करना कॉम्प्रिहेंसिवली, ओनरशिप थ्रेशोल्ड डिफाइन करना और कंट्रोल टेस्ट डिफाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बेनिफिशियल ओनरशिप के बारे में बात कर लेते हैं। It if an individual और entity holding a significant ownership stake may be 10% और more in the investing company might be considered a beneficial owner. इसका मतलब क्या है, लेट्स से एक अच्छे से एग्जांपल से समझ लेते हैं। चाइना में कंपनी है ए, इंडिया में कंपनी है बी, ठीक। तो ए जो है इंडिया की कंपनी में इन्वेस्ट किया है, दस परसेंट शेयर है, तो हो सकता है कि ये जो ए हो ये क्या हो, बेनिफिशियल ओनर हो। अब ये दस परसेंट है कि पंद्रह परसेंट है कि बीस परसेंट है कि पच्चीस परसेंट है, ये थ्रेशोल्ड डिफाइन करने की ज़रूरत है। ये पी एन थ्री रिक्वायरमेंट में डिफाइन नहीं किया है, बस लिख दिया है बेनिफिशियल ओनर। बेनिफिशियल ओनर की डेफिनेशन तो देना पड़ेगा ना आपको, थ्रेशोल्ड तो डिसाइड करना पड़ेगा। मान लीजिए कि थ्रेशोल्ड पच्चीस परसेंट डिसाइड कर दिया जाता है फॉर एग्जांपल सपोज, जो कि एफ ए टी एफ ने सजेस्ट किया है, उनकी डेफिनेशन के हिसाब से जो बेनिफिशियल ओनर होते हैं उनके पास कितना स्टेक होता है, पच्चीस परसेंट के अराउंड स्टेक होता है। इसका मतलब अब बहुत इस इसी पर्टिकुलर बी कंपनी में कई ऐसे इन्वेस्टर होंगे जो कि चाइना के ही होंगे, ठीक, और उनका पाँच परसेंट होगा इस कंपनी में, किसी का दस परसेंट होगा, किसी का पंद्रह परसेंट। अब जो पी एन थ्री रिक्वायरमेंट है वो केवल बेनिफिशियल ओनर्स के लिए है। अगर बेनिफिशियल ओनर इन्वेस्ट करते हैं और तो उनको गवर्नमेंट अप्रूवल की ज़रूरत है। लेकिन ये पाँच, दस, पंद्रह परसेंट वाले अगर इन्वेस्ट करते हैं और बढ़ाते हैं अपना इन्वेस्टमेंट तो इन्हें गवर्नमेंट अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होगी। तो ऐसे में अगर डिफाइन प्रॉपरली रहेगा तो जो इंडियन स्टार्टअप है ये वाले इन्वेस्टर से पैसा जुटा सकते हैं और उनकी जो इन्वेस्टमेंट नीड है उसे फुलफिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ और क्या करने की ज़रूरत है, जब आप डिफाइन करेंगे तो अलग-अलग सेक्टर के लिए अलग-अलग डिफाइन कर सकते हैं बेनिफिशियल ओनरशिप। जैसे कि टेलीकॉम सेक्टर हो गया आपका, डिफेंस सेक्टर हो गया, ये थोड़े सेंसिटिव नेचर वाले सेक्टर हैं, यहाँ पर स्क्रूटनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरी है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, बेनिफिशियल ओनरशिप दस परसेंट कर सकते हो। लेकिन कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, ये ऐसे एरियाज हैं जहाँ इंडिया की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा है और ये कोई सेंसिटिव नेचर वाले सेक्टर नहीं है, तो इन सेक्टर्स में आप बेनिफिशियल ओनरशिप को पच्चीस परसेंट या तीस परसेंट भी कर सकते हो, ताकि जो पाँच परसेंट दस परसेंट इन्वेस्ट किए हैं वो अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा सके और इन्वेस्टर अपनी नीड फुलफिल कर सके। चीज़ें क्लियर है क्या? ये जो पी एन थ्री रिक्वायरमेंट है इसके कारण इंडिया स्टार्टअप्स को पैसा नहीं मिल रहा है और इसलिए इसमें ये दो चेंज करने की ज़रूरत है। एक तो इंडेमनिटी जो चैलेंज है, बॉन्ड है, उसके थ्रू हम कर सकते हैं। दूसरा बेनिफिशियरी ऑनरशिप, ऑनरशिप की जो थ्रेशोल्ड डेफिनेशन है उसको चेंज कर सकते हैं। होपफुली ये आर्टिकल क्लियर हुआ होगा। थोड़ा सा टेक्निकल है, थोड़ा सा मुश्किल है सब। अगर आपको कुछ इशू होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं छोटा सा जो है उसी में एक्सप्लेन कर दूंगा। हमारा नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है no outcome in Bonn, why money is the key to climate action. यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है, G S three environment mains के पर्सपेक्टिव से, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली आर्टिकल में बोन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस के बारे में बात करेंगे, उसके जो आउटकम्स हैं उसके बारे में चर्चा की जाएगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं बोन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस। ये एनुअल मीटिंग है of the subsidiary bodies of the U N F C Cs, है ना। ईयरली सीओपी होता है नवंबर में, और उसके बाद जून में जो भी डिसीज़न लिए जाते हैं नवंबर में, जून में उसे इम्प्लीमेंट किया जाता है। प्लस जो नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ होने वाली है उसमें जो एजेंडा रहेगा उसको भी यहाँ पर तय किया जाता है। चीज़ें क्लियर है? तो ये हर साल जून में जो है ऑर्गेनाइज़ की जाती है, बोन जर्मनी में इसे ऑर्गेनाइज करते हैं। लगभग 190 कंट्रीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने इसे अटेंड किया। सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन भी इसे अटेंड कर सकता है और बिजनेस सेक्टर के लोग भी इसे अटेंड करते हैं। चीज़ें क्लियर है? अब इसके आउटकम के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट ईयर जो है 2025 में डिसाइड करना है कि जो डेवलप्ड कंट्री है वो कितना फाइनेंस मोबिलाइज करेगी। 2009 में डिसाइड किया गया था कोपेनहेगन समिट में कि जो डेवलप्ड कंट्री होगी वो बाय 2020 100 बिलियन डॉलर पैसा जो है क्लाइमेट फाइनेंस मोबिलाइज करेगी और डेवलपिंग कंट्रीज और लीस्ट डेवलप्ड कंट्री में ये पैसे को इन्वेस्ट किया जाएगा, एज अ क्लाइमेट फाइनेंस की तरह यूज़ किया जाएगा। ये कब डिसाइड किया गया था? 2009 में कोपेनहेगन समिट में यूएनएफसीसी के बैनर के अंदर ये चीज़ें डिसाइड की गई थी। पैसा क्यों डेवलप्ड कंट्री से लिया जा रहा है? क्योंकि हिस्टोरिकली अगर देखें तो common but different differential responsibility principle के अंदर किसकी जिम्मेदारी है ये पॉल्यूशन होना, ये क्लाइमेट चेंज होना? जो डेवलप कंट्रीज़ हैं इन्होंने कोल जलाया, पॉल्यूशन किया, सी ओ टू इतना ज़्यादा राइज किया, फॉसिल फ्यूल इतना ज़्यादा बर्न किया, और उसका सबसे ज़्यादा जो है इम्पैक्ट किस पे हो रहा है? डेवलपिंग कंट्रीज़ पे, स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ पे, जो ओशिनिया, अगर हम कॉन्टिनेंट की तरह बात करें, जो पैसिफिक ओशियंस में छोटी छोटी कंट्रीज़ है, पापुआ न्यू गिनी और मार्शल आइलैंड, सोलोमन आइलैंड्स, ये सारी कंट्री को फेस करना पड़ रहा है। मालदीव जैसी कंट्री को फेस करना पड़ रहा है, मॉरिशस, मेडागास्कर। तो ये जो छोटी छोटी कंट्रीज़ है ये इन इनका इतना डेवलपमेंट है नहीं, और सारा development European, US, western countries का है, और इन लोगों के कारण वनरेबिलिटीज़ इन कंट्री को फेस करनी पड़ रही है। अब सब बोल रहे हैं कि पॉल्यूशन कम करो, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम करो, आप सी ओ टू एमिशन कम करो, कैसे करेंगे? यहाँ पर जो पुअर कंट्री है उनको तो सस्ती इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, उनको तो कोल चाहिए, उन्हें फॉसिल फ्यूल चाहिए, ग्रीन जो अल्टरनेटिव्स हैं बहुत महंगे। तो फिर अगर आप चाहते हो कि हम लोग डेवलपिंग कंट्रीज़ वाले, इंडिया वाले भी ग्रीन अल्टरनेटिव में स्विच करें, तो पैसा तो, क्योंकि आपने पॉल्यूशन किया है, तो क्लाइमेट जस्टिस के अंदर common but different responsibility principle के अंदर किसकी जिम्मेदारी है? डेवलप कंट्रीज़ की जिम्मेदारी कि वो पैसा खर्चा करे, डेवलपिंग कंट्रीज़ को पैसा दे, और ये क्लाइमेट फाइनेंस के थ्रू जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होगी वो क्लीनर अल्टरनेटिव की तरफ स्विच करेगी, जैसे कि ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ, जैसे कि सोलर एनर्जी की तरफ। ये सब महंगे हैं, इससे इलेक्ट्रिसिटी महंगी बनती है, पैसे दोगे तो हम स्विच कर लेंगे। चीज़ें क्लियर है?
अब 2009 में कोपेनहेगन समिट में कहा था कि 2020 से 25 के बीच में आप जो है है ना, हर साल 100 बिलियन डॉलर जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो कि लिस्टेड हैं क्योटो प्रोटोकॉल में, डेवलप्ड कंट्री एनेक्सर वन में लिस्टेड है, इनको 100 बिलियन डॉलर सारी कंट्री को मिलके खर्चा करना है और मोबिलाइज करना है। पेरिस एग्रीमेंट के अंदर ये कहा गया था कि 2025 के बाद आपको ये जो अमाउंट है 100 बिलियन डॉलर पर ईयर वाला, ये आपको बढ़ाना पड़ेगा। और इसी को बढ़ाने के लिए इस बार जो बोन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस है उसमें डिस्कशन शुरू हुआ था, ठीक, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आया है। और अब फाइनली जो सी ओ पी ट्वेंटी नाइन होगा बाकू अजरबैजान में नवंबर में शेड्यूल है, उसमें हो सकता है कि ये जो नया नंबर है वो फाइनलाइज हो सके, ठीक। एक 35 पेज 428 पैराग्राफ का इनपुट पेपर ज़रूर यहाँ पर क्या किया गया था, डिस्कस किया गया था। इस इनपुट पेपर के अंदर सारी चीज़ें थी कि कौन कितना जो है क्लाइमेट फाइनेंस देगा, कितना टोटल क्लाइमेट फाइनेंस नंबर हर कंट्री की विश लिस्ट थी कि इतना होना चाहिए, सारी कंट्री ये सारी चीज़ें देगी, ये सब कुछ 35 पेज के एक इनपुट नेगोशिएशन पेपर में डाला गया था। डिस्कशन हुआ लेकिन कुछ फाइनलाइज नहीं हुआ। चीज़ें क्लियर है क्या? इंडिया ने क्या नंबर दिया था? इंडिया ने बोला था कम से कम वन ट्रिलियन डॉलर हर साल जो है डेवलप कंट्री को डेवलपिंग कंट्री में क्या करना चाहिए, इन्वेस्ट करना ही चाहिए। अरब कंट्री ने ये नंबर 1.1 ट्रिलियन दिया था और अफ्रीकन कंट्री ने डिमांड की थी कम से कम 1.3 ट्रिलियन जो है डेवलपिंग कंट्री में इन्वेस्टमेंट करना ही करना है। किसको? डेवलप कंट्रीज़ को। डेवलप्ड कंट्रीज़ ने एक्नॉलेज ये ज़रूर किया कि 100 बिलियन डॉलर पर ईयर से ज़्यादा अमाउंट होना चाहिए, लेकिन कितना होना चाहिए अभी तक के इस पर बिल्कुल भी बात नहीं हुई है। अब जो कंट्रीब्यूशन है उस पर भी डिबेट है। जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो क्या कह रही हैं कि आपने यूएनएफसीसी का जो फ्रेमवर्क है उसमें एनेक्सर टू में डेवलप कंट्रीज़ को डाल के रखा है, वो 1995 के अराउंड जो है ये डेवलप्ड कंट्रीज़ जो है इसमें एनेक्सर में डाली गई थी। तो उस समय जो डेवलप्ड थी मेनली वेस्टर्न कंट्रीज़ थी, लेकिन अब देखें तो चाइना भी अच्छा खासा पैसा कमा रहा है। साउथ कोरिया की बात करें ये भी अच्छा खासा डेवलप्ड हो चुके हैं, ईस्ट एशियन टाइगर्स कंट्री है वो भी डेवलप्ड हो चुकी है, तो वो सारी कंट्रीज़ को भी यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करना चाहिए। तो डेवलप कंट्री बोल रही है कि हम अकेले क्यों करें, बाकी लोग भी करें, चाइना भी करें। चाइना ने बोल दिया हम नहीं कर रहे, हम जितना कर रहे हैं उतना बहुत है, तुम लोगों के कारण ये पॉल्यूशन हुआ है, तुम लोगों के कारण जो है कार्बन सी ओ टू एमिशन हुआ है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन हुआ है, तुम लोग जिम्मेदार हो, तुम लोग पैसा दो, हम अपना डेवलपमेंट करेंगे, हमारी बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जिसे हमें खाना फीड करना है, पॉवर्टी से बाहर निकालना है। क्लियर है क्या? अब जो भी होगा डिसाइड कब होगा, बाकू में डिसाइड होगा। ठीक, क्या डिसाइड होगा? New collective quantified goal N C Q G post twenty twenty five कितना होगा एन सी क्यू जी, ये बाकू में देखेंगे। चीज़ें क्लियर है क्या? होपफुली ये आर्टिकल समझ में आ गया, ज़्यादा कुछ नहीं है, है ना। अभी तक के 2020 से 2025 के बीच में 100 बिलियन डॉलर पर ईयर ये फंड जो है मोबिलाइज करना था डेवलप कंट्री, जो कि एनेक्शर 2 में यूएनएफसीसी फ्रेमवर्क में दी हुई है सारी कंट्रीज इसमें। और अब 2025 के बाद इसको बढ़ाने की बात हो रही है, उसको हम बोल रहे हैं न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड गोल। ठीक, क्लियर है। 2022 सिर्फ एकमात्र ऐसा ईयर था जिसमें आ, ये OECD ने एस्टिमेट किया था कि डेवलप कंट्री ने 100 बिलियन डॉलर से अधिक जो है इन्वेस्ट किया है। ये फर्स्ट टाइम जो है आ, इनके हिसाब से OECD के डेटा के हिसाब से इन्होंने 100 बिलियन डॉलर का नंबर अचीव किया है। इसके पहले आज तक अचीव नहीं किया था। हालांकि बहुत सारी डेवलपिंग कंट्रीज इसमें भी जो है कंटेस्ट कर रही, बोल रही कि फालतू का डेटा है, आप फालतू ओवर एस्टिमेशन कर रहे हो, डबल काउंटिंग है इसमें। ठीक, तो ये सारी चीज़ें आपकी आर्टिकल हो जाएगा। होपफुली ये आर्टिकल क्लियर है। That's it for today. Thank you and enjoy your day.